फिर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं rabbit app के बारे में। rabbit app kya hai और कैसे यूज करें। rabbit app में आपको अलग-अलग सर्वर मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं rabbit app को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले, जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू video अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इसे प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना है, उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आपको सर्वर कनेक्ट करने के लिए कनेक्ट में आपको क्लिक करना होगा, तो इसमें अभी हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर आपको अलाउ में फिर क्लिक करना होगा और यहाँ पर कुछ देर वेट करना होगा। तो यहाँ पर जो सर्वर है कनेक्ट हो चुका है, अभी हम इसे बैक कर देंगे और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आपको सर्वर का लिस्ट नज़र आ जाएगा। इस तरह से आप जो सर्वर का लिस्ट है इसे देख सकते हैं। इसे अभी हम बैक कर देंगे और अगर आप इसे डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक करके इसे डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसमें हम क्लिक कर देते हैं तो सर्वर यहाँ पर डिस्कनेक्ट हो चुका है। अभी इसे हम बैक कर देंगे। यहाँ पर आपको मिलेगा सेटिंग का ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको मिलेगा कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन, प्राइवेसी एग्रीमेंट है, शेयर का ऑप्शन मिलेगा। तो इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अगर आपको video पसंद आया हो तो video को लाइक करें और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.